राम राम दोस्तों, मैं आपकी प्यारी ChugalKishori। कैसे हैं आप लोग? इतवार को आप लोग बोर हो गए होंगे। अरे हम नहीं आते इतवार को तो आपका मनोरंजन कौन करेगा। खैर कोई बात नहीं, बाकी दिन हम सारा काम छोड़कर सिर्फ आपके लिए आते हैं। अरे हम एक दिन पड़ोसियों के घर की दीवारों पर कान ना लगाए तो हमारा भी जी सा नहीं लगता। दिमाग में तरह तरह के ख्याल आते हैं कि आखिर क्या हमने मिस कर दिया होगा। खैर आज तो हम अपने दोनों कान लगा कर आए हैं और बहुत ही कुछ खट्टी मीठी जानकारी आपके लिए लाए हैं। तो चलिए पहले अनुपमा के घर से शुरू करते हैं। अनुपमा के घर में सब कुशल मंगल है, लेकिन पाखी की हवा ही बदल गई है। एक तो अपनी माँ का घर देखकर, दूसरा अधिक को देखकर, दोनों के पीछे पागल है बेचारी। लेकिन हमारी पाखी थोड़ी भोली है, लेकिन ये अधिक बहुत चालू चीज है। ये कुछ गंदा प्लान कर रहा है। अनुज के बिजनेस को हड़पने के लिए ये पाखी का इस्तेमाल करने वाला है। घर में सबके सामने पाखी को अलग ही नजरों से देखता है और ये चीज हमारी अनुपमा नोटिस कर लेती है। भाप तो लिया है, लेकिन अब अनुपमा क्या करेगी ये देखने वाली बात होगी। वहीं हमारी अक्षरा और अभि की लड़ाई अभी तक खत्म नहीं हो पाई है। अब सावन का त्योहार आने को है, ऐसे में दादी अभिमन्यु और उसके पूरे परिवार को न्योता देती है सावन मिलनी का। अभि को गुस्सा आता है और वो सावन मिलनी में जाने से इनकार कर देता है। मंजरी भी उसे मनाती है, लेकिन वो जाता नहीं है। वहीं अक्षरा आदी हो जाती है ये सोच सोच कर कि अभिमन्यु आएगा नहीं तो घर वालों को क्या ही जवाब देगी। आरोही भांप लेती है कि अभि और अक्षरा के बीच में लड़ाई हो गई है और वो इस मौके का फायदा उठाने वाली है। वहीं बेचारी मंजरी अकेली ही सावन मिलने के लिए चली जाती है, लेकिन तभी धांसू एंट्री लेता है हमारा अभिमन्यु और सबके सामने खोलने वाला होता है अक्षरा की पोल। अब देखना होगा कि अभिमन्यु सावन मिलनी में क्या नया तमाशा करता है। वहीं प्रीता के घर में भी सब कुछ ठीक है। प्रीता और करण की बेटी पाँच साल की हो गई है और उसका नाम भी काव्या है। वो भी करण की तरह थोड़ी नौटंकी और शरारती है। वहीं प्रीता की जिंदगी में तूफान लाने के लिए अर्जुन सूर्यवंशी की एंट्री भी हो चुकी है, जो ऋषभ के बिजनेस को टक्कर देने वाला है। ऋषभ एक महल की डील करने के लिए गया है, लेकिन उस डील को अर्जुन जीत लेता है। अब अर्जुन प्रीता की जिंदगी में कब और कैसे एंट्री करता है ये देखने वाली बात होगी। देख तो हम भी रहे हैं कि कहने के बाद भी आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं। हम इतनी मुश्किलों से पड़ोसियों के घर जा जा के आपके लिए जानकारी लेकर आते हैं और एक आप लोग हैं कि हमारा दिल दुखाने में लगे हैं। ऐसा ना कीजिए और फाइव जी की स्पीड से हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। राम राम।